Hello friends, welcome to INDIANSTUDY. INDIANSTUDY पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए moolbidhi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्ति कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1922 कब लागू हुआ? जल्दी बताइए सर। तो ये कब लागू हुआ? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 1992 में, यानी कि तीसरा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम की किस धारा में एक राष्ट्रीय महिला आयोग के गठन का प्रावधान है? तो किस धारा में? तो सही आंसर हो जाएगा धारा 3 में, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय महिला आयोग में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों में प्रत्येक का कम से कम कितने सदस्यों का होना आवश्यक है? जल्दी बताओ। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? कम से कम एक सदस्य का होना तो जो है वो आवश्यक है। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय महिला आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? जल्दी बताइए सर। राष्ट्रीय महिला आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो सही आंसर हो जाएगा सर 3 वर्ष का। दूसरा ऑप्शन जो है यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष सहित कुल कितने सदस्य होते हैं? जल्दी बताइए। अध्यक्ष सहित तो देखो अन्य आपके मतलब अन्य सदस्य होते हैं आपके 6, अध्यक्ष को मिला लो तो 7, तो टोटल सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। महिला राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1992 की किस धारा में आयोग की शक्तियों व कार्यों का उल्लेख किया गया है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? धारा 10 में, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय महिला आयोग के सदस्य अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? जल्दी बताइए। तो किसको देते हैं? सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? केंद्र सरकार को। दूसरा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं डेली बेसिस पे अनअकैडमी पर सुबह 10 बजे और 11 बजे दो स्पेशल क्लास लेता हूं, दोनों ही फ्री ऑफ कॉस्ट है। हिंदी को तो धमाकेदार तरीके से कंप्लीट करवा रहा हूं। खुशखबरी आप लोगों के लिए ये है कि भैया 1 जून से पॉलिटी भी स्टार्ट होने वाली है, तो पॉलिटी भी बहुत खतरनाक तरीके से होगी। अब खतरनाक तरीके से कैसे होगी एक्सप्लेन कर नहीं सकता मैं, जब तक क्लास में आओगे नहीं, क्लास की क्वालिटी को देखोगे नहीं, कंटेंट को पहचानोगे नहीं, मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ कर ही नहीं सकता। एक बार आओ, आराम से 10-15 मिनट तक क्लास देखो, ना आए पसंद तो डिसलाइक करना। मैं तो सीधा बोलता हूं कि क्लास पसंद ना आए तो डिसलाइक करना और 4 दोस्तों से और करवाना कि इनकी डिसलाइक करो क्लास, इनकी क्लास पसंद नहीं आई थी, लेकिन पहले देखना 10-15 मिनट तक, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा क्लास का, नहीं पहुंच पा रहे लिंक से ट्यूटोरियल बता दे रहा हूं किस तरीके से क्लास तक पहुंचना है।
आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह 11 बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको UP triple S C search करना है, यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पीसीएस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने हिंदी को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको हिंदी मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब UP triple S C category में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, Tariq Sarwar, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहां पर दिख जाऊंगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस, सैंतीस, सैंतीस मिनट पहले, तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है, तो मैं, आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, जो कि हमारे चैनल का नाम है INDIANSTUDY, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है, और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि राष्ट्रीय महिला आयोग किस धारा के अंतर्गत अपनी वार्षिक रिपोर्ट भेजती है? तो किस धारा के अंतर्गत अपनी वार्षिक रिपोर्ट भेजती है? धारा थर्टीन के अंतर्गत। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम के संबंध में कौन सा नियम बना सकता है? कौन नियम बना सकता है? तो कौन बना सकता है? केंद्र सरकार। पहला ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय महिला आयोग के अधिनियम के किस धारा के अंतर्गत केंद्र सरकार आयोग से परामर्श करेगी? जल्दी बताओ। तो धारा 16 के अंतर्गत, पहला ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम में कुल कितनी धाराएं होती हैं? तो कितनी धाराएं होती हैं? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी 17। दहेज प्रतिषेध अधिनियम के किस धारा में दहेज परिभाषित किया गया है? जल्दी बताओ, किस धारा में दहेज को परिभाषित किया गया है? धारा 2 में, यानी कि दूसरे में। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दहेज प्रतिषेध अधिनियम का उद्देश्य है दहेज लेने या देने के लिए प्रतिषिद्ध करना, यह अधिनियम में उल्लेखित है किस धारा में? किस धारा में उल्लेखित है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ये प्रस्तावना ही में उल्लेखित है भैया। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 कब लागू हुआ? बेहतरीन क्वेश्चन, जल्दी बताओ कब लागू हुआ? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? 1 जुलाई 1961 को। चौथा ऑप्शन करेक्ट। दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 पर राष्ट्रपति ने कब हस्ताक्षर किए? लागू हुआ 1 जुलाई 1961 को, लेकिन हस्ताक्षर कब किए?
तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? 20 मई 1961 को फिर लागू हो गया उसके बाद दो महीने बाद। दहेज लेना या देना किस विधि के अंतर्गत अपराध है? या तो लो या दो, दोनों ही अपराध हैं। किस विधि के अंतर्गत? दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 के तहत। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। दहेज लेने एवं देने के लिए दंड का प्रावधान दहेज प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में दिया गया है? जल्दी बताओ। तो किस धारा में दिया गया है? धारा थर्ड में। तीसरा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कोई महिला अपने विवाह के कितने वर्ष के भीतर असामान्य परिस्थितियों में मर जाती है तो उसे प्रथम दृष्टता दहेज मृत्यु माना जाएगा। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? कितने वर्ष के भीतर? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सात वर्ष। कोई भी महिला विवाह के सात वर्ष यानी कि विवाह हुआ सात महीने सात साल के अंदर अगर वो उसकी मृत्यु हो गई तो उसे दहेज मृत्यु माना जाएगा। ध्यान रखना इस बात को। दहेज मृत्यु का उल्लेख किया गया है, दहेज मृत्यु का उल्लेख किया गया है भारतीय दंड संहिता में। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी महिला की उसके विवाह के सात वर्ष के अंतर्गत मृत्यु हो जाती है तब दहेज में प्राप्त संपत्ति मिलेगी किसको? तो जो संपत्ति होगी ना, यदि उसकी संतान हो तो उसे मिलेगी। तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट हो जाएगा। समझ गए? तो दोस्तों ये थे आपके 20 इंपॉर्टेंट moolbidhi के क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको करवा दिए। अब कल एक बच्चे का कमेंट आया कि सर आपने टाइटल में डाला 1000 क्वेश्चंस और 1000 तो है ही नहीं है। अरे भैया उनतालीसवीं वीडियो है, हर वीडियो में 25 क्वेश्चंस हैं और एक दो वीडियो में 20 क्वेश्चंस हैं। मैं तो कह रहा हूँ कि 40 का मल्टीप्लाई आप किससे करवा लो, 25 से करवा लो, तो 25 चौके 100, तो 1000 क्वेश्चंस तो यही हो गए। मैं मान रहा हूँ कि दो तीन वीडियो में मैंने 20-20 क्वेश्चंस करवाए, ठीक है, तो 20-20 क्वेश्चंस करवाए, तो चलो 20 से कर लो तो भी 800 हो गए। करवा चुका हूँ मैं सब कुछ, जो लिखता हूँ वो करवाता हूँ, और वो जैसा नहीं हूँ कि न्यूज़ पे ध्यान दूँ। आप सभी लोग जान रहे होंगे, आपको ये बताने वाले बहुत हैं कि तैयारी यूपीएसआई की कैसे ऐसे करो वैसे करो, पढ़ो ऐसे ऐसे करो। क्यों? क्योंकि उन पे व्यूज़ ज़्यादा आते। हम यहाँ पर मेहनत से वीडियो प्रोवाइड करवा के ला रहे और कंटेंट आप लोगों को अच्छा प्रोवाइड करवा रहे हैं ताकि आप लोगों का सिलेक्शन हो सके। तो अब आप लोग जानो कि आपको उन चैनलों को देखना है या ऐसे चैनलों को देखना है जो आपकी एक्चुअल में तैयारी करवा रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं नहीं बता सकता, ठीक है। इतने समझदार आप हो, यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हो, दरोगा बनने जा रहे हैं, तो इतनी समझदारी अपने अंदर रखते हो तुम, ठीक है। बनना तो फिर तैयारी करते हो, वो करते थे, करते रहोगे। मैं बता चुका हूँ, कर तैयारी करने वाला और सिलेक्शन लेने वाले बच्चे के बीच डिफरेंस होता है, सब कुछ बता चुका हूँ, ठीक है। अच्छा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।